हेलो एवरीवन, आज हम जिस एज के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है विक्टोरियन एज। विक्टोरियन एज 1837 में शुरू हुआ था और 1901 तक चला था। और इस एज से पहले रोमांटिक एज सत्रह से 1837 तक चला था। मतलब कि रोमांटिक एज के जस्ट बाद विक्टोरियन एज की शुरुआत हुई थी। Victorian criticism शुरू होने का कारण था रोमांटिक एज का वर्क। रोमांटिक एज के वर्क में इमेजिनेशन और इमोशन को दिखाया गया था और विक्टोरियन एज के क्रिटिक्स को ये इमेजिनेशन और इमोशन का वर्क में यूज करना सही नहीं लगा, इसलिए विक्टोरियन एज के क्रिटिक्स रोमांटिक एज के वर्क को इस एज में क्रिटिसाइज किया, जिसकी वजह से लिटरेचर में डेवलपमेंट हुआ। इस विक्टोरियन एज के फेमस क्रिटिक्स mathew arnold को माना जाता है, जिसके criticism को दो भागों में बांटा गया है। पहला सोशियो एथिकल criticism, दूसरा लिटरेरी criticism. इन भागों में भी लिटरेरी criticism को फिर से दो भागों में बांटा गया है। पहला थियोरेटिकल criticism और दूसरा और प्रैक्टिकल criticism. और स्टडी ऑफ पोइट्री जो आर्नोल्ड का फेमस एस्से है वो थियोरेटिकल criticism के अंडर आता है। इस एस्से में आर्नोल्ड बहुत ही खास बातों को डिस्कस किए हैं, उसको भी इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। इतना समझने के बाद अब इस नोट में जो लिखा हुआ है उसे समझ लेते हैं। तो Victorian criticism में विक्टोरियन एज के पोइट्री में जो कमी थी उसे बताया गया है। विक्टोरियन नाम उस टाइम की क्वीन विक्टोरिया के नाम पर पड़ा था, जो इंग्लैंड में बाकी सभी रूलर से ज़्यादा शासन की थी। क्वीन विक्टोरिया चौंसठ सालों तक शासन की और इसी लंबे समय में इंग्लैंड के हर एरिया में बहुत से चेंजेस हो रहे थे, जैसे सोशल और लिटरेरी चेंजेस में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा था। और इसका रिजल्ट ये हुआ कि उस टाइम की पोइट्री को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया था। उस टाइम तक के लिखे गए पोइट्री में बहुत सी कमी को बताया गया था। इस तरह से क्रिटिसाइज़ करने पर लिटरेचर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा था। रोमांटिक एज में यूज़ किए जाने वाले इमेजिनेशन और इमोशन को विक्टोरियन एज में क्रिटिसाइज़ किया गया था। इस एज में mathew Arnold, Robert Browning, Oscar Wilde, Walter Pater, इन सभी राइटर एक क्रिटिक्स की तरह काम किए, लेकिन इन सब में mathew arnold बहुत ही अच्छा क्रिटिसाइज किया करते थे, क्योंकि आर्नोल्ड विक्टोरियन एज के मिडिल फेज में क्रिटिक थे और उसे अपने इस टाइम में बहुत कुछ क्रिटिसाइज करने को मिला था। पूरे विक्टोरियन एज को तीन फेजेस में बांटा गया है, जिसमें से पहले और तीसरे फेजेस में Victorian criticism बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ, लेकिन मिडिल फेजेस में आर्नोल्ड बहुत ही अच्छे अच्छे criticism लिखे थे। आर्नोल्ड सिर्फ 21 साल की उम्र में ही पोइट्री लिखना शुरू कर दिए थे, लेकिन फिर बाद में इन्होंने सिर्फ criticism ही लिखा।
आर्नोल्ड के पूरे criticism को दो भागों में बांटा जा सकता है, पहला लिटरेरी criticism और दूसरा सोशियो एथिकल criticism. इस पार्ट में भी लिटरेरी criticism को फिर से दो भागों में बांटा गया है, पहला थियोरेटिकल criticism और दूसरा प्रैक्टिकल criticism. और study of poetry theoretical criticism में ही आता है। स्टडी ऑफ पोइट्री आर्नोल्ड का बहुत ही फेमस क्रिटिकल एसे है, क्योंकि आर्नोल्ड बहुत ही खास बातों को इस वर्क में डिस्कस किए हैं। जैसे आर्नोल्ड अपने इस वर्क में पोइट्री के फ्यूचर को बहुत बड़ा बताया है। आर्नोल्ड बताते हैं कि पोइट्री को बहुत ज़्यादा पढ़ना चाहिए, क्योंकि पोइट्री के बिना साइंस इनकम्प्लीट है। रीडर्स को खुद पोइट्री की क्वालिटी देखकर क्लासिक्स और नॉन क्लासिक्स पोइट्री का पता लगाना चाहिए। आर्नोल्ड का कहना है कि शेक्सपियर और मिल्टन का पोइट्री क्लासिक्स था और ड्राइडन और पोप का प्रोस क्लासिक था, लेकिन पोइट्री क्लासिक्स नहीं था। ड्राइडन और पोप को क्रिटिसाइज करते हुए आर्नोल्ड थॉमस ग्रे की तारीफ करते हैं और कहते हैं कि ग्रे बहुत अच्छे पोएट थे। इस तरह से क्रिटिसाइज करते हुए आर्नोल्ड बताते हैं कि पोइट्री जेन्युइन और आर्टिफिशियल दोनों तरह की होती है और ड्राइडन और पोप आर्टिफिशियल पोइट्री लिखा करते थे। आर्नोल्ड लास्ट में स्कॉटिश पोएम की बात करते हैं और बताते हैं कि रॉबर्ट बर्न्स बहुत ही अच्छे पोएट थे, क्योंकि ये अपने पोएम्स में हाई सीरियसनेस पर ज़्यादा फोकस करते थे। अगर आर्नोल्ड के पोइट्री की थ्योरी को जाने तो आर्नोल्ड की थ्योरी से ये पता चलता है कि आर्नोल्ड को लिटरेचर और ग्रीक के कल्चर और आर्ट से बहुत लगाव था। इस थ्योरी में भी आर्नोल्ड पोइट्री से रिलेटेड कुछ खास बातें को बताते हैं, जैसे कि सुइटेबल एक्शन, मतलब कि पोइट्री के लिए एक्शन ही सब कुछ है, एक्शन के बिना पोइट्री को नहीं लिखा जा सकता है। सब्जेक्ट ऑफ पोइट्री, मतलब कि पोइट को हमेशा अपने एंसेस्टर्स के थीम और सब्जेक्ट को फॉलो करना चाहिए, ना कि मॉडर्न थीम और सब्जेक्ट को। मैनर एंड स्टाइल, मतलब कि लिखने के तरीके पर भी ध्यान देना चाहिए। एंशियंट्स आर सेफ गाइड, मतलब कि पोइट को जब कभी भी गाइड की ज़रूरत पड़े तो एंशियंट टाइम के गाइड को यूज़ करे, ना कि मॉडर्न टाइम के। और इस तरह की explanation के साथ आर्नोल्ड शेक्सपियर को सेफ गाइड नहीं मानते हैं। इसके बाद आर्नोल्ड बताते हैं कि criticism से पहले क्रिएशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन क्रिएशन के लिए criticism भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छा क्रिएशन criticism के बाद ही होगा। इस तरह से क्रिएशन के लिए criticism नोबल आइडिया देता है और क्रिएटिव पावर को डेवलप करता है। आर्नोल्ड अपने हिसाब से पर्सनल और हिस्टोरिकल जजमेंट को फॉल्स मेथड मानते हैं और टच स्टोन मेथड को सही जजमेंट मानते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और इसी तरह का वीडियो चाहते हैं जिसमें इजी explanation के साथ साथ इजी नोट्स भी हो तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए और बाकियों को भी share कीजिए ताकि उनका भी हेल्प हो।